तो इस वक्त ये सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं। FIR दर्ज हुई है bhupesh baghel पर mahadev satta app case में उन पर EOW की तरफ से FIR दर्ज की गई है। ED की तरफ से जो मामला सामने आया, ED की रिपोर्ट जो सामने आई, इसके बाद bhupesh baghel पर कई धाराओं में ये FIR दर्ज कर ली गई है। और अब इस मामले में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए खुद पूर्व मुख्यमंत्री, वर्तमान के विधायक और राजनांदगांव लोकसभा के प्रत्याशी bhupesh baghel जो हैं पूरी अपनी टीम के साथ इस वक्त मौजूद हैं और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कुछ अपनी बात, अपना पक्ष इस पूरे मामले में रखना चाहते हैं, रखने के लिए आए हैं। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस बस कुछ ही देर में शुरू होने वाली है और ये सीधी तस्वीर आपको लाइव हम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हम आपको बताने जा रहे हैं, दिखाने जा रहे हैं कि क्या कहते हैं। अब देखना होगा bhupesh baghel, क्योंकि mahadev satta app case में ED पूरे मामले की जांच कर रही है और अब इस मामले में ED की रिपोर्ट जो EOW तक पहुंची है तो EOW ने कई धाराओं में bhupesh baghel को आरोपी बना लिया है। हालांकि जाहिर सी बात है कि जांच ऐसा नहीं है कि अभी ही शुरू हुई है, जांच तो काफी पहले से चल रही थी और इस मामले में अब जब ये कार्रवाई हुई है, ये FIR हुई है, तो bhupesh baghel भी शायद इसके लिए पहले से तैयार होंगे क्योंकि वे राजनीतिक व्यक्ति हैं। तो ऐसे में अब देखना होगा कि क्या कुछ कहते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, क्या खुलासा उनकी तरफ से होता है या क्या बात वो अपनी रखते हुए नजर आते हैं इस पूरे मामले को लेकर। क्योंकि कांग्रेस की तरफ से हमने प्रतिक्रिया वैसे भी आपको सुनाई कि विकास उपाध्याय जो रायपुर लोकसभा के प्रत्याशी हैं कांग्रेस की तरफ से, उन्होंने कहा कि ये जानबूझकर आवाज़ को दबाने की कोशिश है, बदले की कार्रवाई उन्होंने बताया, केंद्र पर सीधे सीधे इस मामले में आरोप लगाया है। तो देखिए, हम जो आपको बता रहे थे, जिस बात का हम जिक्र कर रहे थे, सियासतदानों की तरफ से प्रतिक्रिया जो है वो पहले से ही आ चुकी है। हम आपको विकास उपाध्याय और साथ ही साथ बीजेपी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उन्होंने इस मामले पर क्या कहा है सुनवा देते हैं पहले, फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस पर चलेंगे।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के पास अपने बताए हुए कोई काम नहीं है और भारतीय जनता पार्टी दोषारोपण करती है, गलत कामों के बारे में बताती है और दुष्प्रचार करती है। मैं पार्टी को डर है कि ये वापस सांसद बन जाएंगे तो देश की सबसे बड़ी संसद में, सबसे बड़ी सभा में सबसे ज़्यादा बात, अगर सबसे ज़्यादा लड़ाई कोई लड़ेगा इस प्रदेश के हित और इस प्रदेश के भविष्य को बचाने के लिए तो bhupesh baghel जी करेंगे। अब उनको डर ही उन्हीं से है तो क्या कर लोगे आप?
अगर आप दोषी नहीं हैं, कोई भी व्यक्ति किसी उसमें दोषी नहीं है, तो स्वाभाविक रूप से वो जांच की एजेंसियों के द्वारा जो बयान लिए जाते हैं, जो इसमें से जो जो लोग सम्मिलित हैं उनके नामों के आधार पर जो जांच प्रक्रिया से होकर गुजरते हैं, तो मैंने पहले ही कहा है कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। इसमें किसी प्रकार के भय और डर का बात ही नहीं है। अगर निर्दोष होगा कोई इसमें तो वो बच जाएगा, अगर दोषी होंगे, उनकी संलिप्तता होगी कहीं ना कहीं से, तो निश्चित रूप से उनके ऊपर कार्रवाई होगी।
तो निर्दोष होंगे बच जाएंगे, दोषी होंगे संलिप्तता होगी तो कार्रवाई होगी, इसमें डरने वाली कैसी बात है। जांच एजेंसी अपनी तरफ से कार्रवाई कर रही है, लेकिन इस वक्त पूर्व सीएम bhupesh baghel जो हैं वो ये मौजूद हैं अपनी पूरी टीम के साथ। कांग्रेस के तमाम प्रवक्ता इस वक्त आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर और bhupesh baghel को भी देख पा रहे होंगे। mahadev satta app का जो मामला है, एक बड़ा स्कैम इस मामले में कहा गया कि ये हुआ है और लगातार इस पूरे मामले की जांच जो है वो कर रही है। ईडी की तरफ से जांच हो रही है। इसके पहले आपको बता दें कि दुर्ग की पुलिस ने इस पूरे मामले की जांच जो है वो शुरू की थी और कई सारे सट्टे के खेल से जुड़े हुए जो लोग हैं उनके ऊपर कार्रवाई पुलिस कर चुकी है और कई सारे तो जेल में भी हैं। लेकिन अब इस मामले में ये मामले की जांच की आंच जो है ये राजनीतिक लोगों तक पहुंच रही है और ऐसे में जब चुनाव की तारीख का ऐलान कल हो चुका है और आज bhupesh baghel जो हैं उनके ऊपर FIR का ये मामला भी सामने आ गया है और bhupesh baghel राजनांदगांव लोकसभा से प्रत्याशी भी हैं, तो ऐसे में अब ये देखना होगा कि क्या कुछ कहते हैं bhupesh baghel अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, क्योंकि इस वक्त तो वो खुद, क्योंकि पत्रकार चूंकि मौजूद हैं तो पत्रकारों के कई सारे सवाल होंगे और उन सवालों के जवाब भी उनको देने हैं। अभिषेक शुक्ल हमारे एडिटर इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे बात करते हैं। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होती है तब तक। अभिषेक जी, ये तैयारी तो अब करके आ गए हैं bhupesh baghel और जिसका जिक्र हमने पहले भी बात की कि पहले भी वो इसके लिए पूरी तरह से तैयार होंगे। आज FIR हुई और कुछ ही देर में वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं, क्या कह सकते हैं?
इन पर हम देख भी रहे हैं कि बहुत सारे पेपर लेकर bhupesh baghel बैठे हैं वहाँ पर। वो पहला तो आरोप देखिए कांग्रेस जो लगाती रही है कि राजनीतिक षड्यंत्र और गिरफ्तारी का भी यहाँ पर bhupesh baghel चैलेंज कर सकते हैं, जैसा कि विधानसभा में उन्होंने किया था। तो मुझे लगता नहीं कि नया कुछ वो यहाँ पर ऐसा बोलेंगे, कुछ ना कुछ कागज़ पत्तर वो ज़रूर mahadev app को लेकर निकालेंगे। और विधानसभा चुनाव के दौरान जो बातें उन्होंने कही थी कि उनको फंसाने की कोशिश है या फिर बीजेपी के कुछ लोगों को इसमें शामिल होने की बात कही जाएगी या ईडी को इस अपने संदेह के घेरे में या उस पर सवाल, उसके लोगों पर सवाल उठाएंगे, ऐसे कुछ यहाँ पर होता नजर आएगा। क्योंकि विधानसभा में भी ये तमाम चीज़ें आ चुकी थी और वही सब कुछ रिपीट हो रहा है। उस समय नाम जरूर उनका चार्जशीट पे आया था और अब FIR की बात यहाँ पर सामने आ रही है। तो वही बातें घूम फिर कर पुनीत सामने आएंगी। विधानसभा चुनाव को आपको जो आपने देखा, जो बयानबाजियां हुई, वही बयानबाजियां यहाँ पर एक बार फिर से देखने को मिलेंगी। हालांकि अब bhupesh baghel हम देख रहे थे बहुत सारे पेपर लेकर बैठे हैं, तो क्या कुछ और नया वो उसमें एड ऑन कर पाते हैं, क्या कुछ वो नया कुछ बोलते हैं, वो देखने वाली बात होगी। लेकिन बीजेपी की तरफ से तगड़ा प्रहार चालू हो गया है, एक के बाद एक बयान, एक के बाद एक एक्स पर पोस्ट आ रहे हैं और बीजेपी ने।
चलिए, कुछ खैर आप कहना बोलना शुरू कर चुके हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू कर चुके हैं, तो पहले उन्हीं के पास चलते हैं, क्या कहते हैं फिर करेंगे हम बात।
सभी हमारे कांग्रेस के पदाधिकारी उपस्थित हैं।
अभिषेक।
सभी पत्रकार साथियों का आज के पत्रकार वार्ता में स्वागत है।
लोकसभा के चुनाव घोषित हो चुके हैं। कौन से चरण में कौन से लोकसभा के चुनाव होंगे ये भी तिथि तय हो गया है। कांग्रेस पार्टी ने मुझे राजनांदगांव से लोकसभा का प्रत्याशी बनाया है। ये चर्चा मीडिया में बहुत पहले से ही शुरू हो गई थी कि bhupesh baghel को लोकसभा राजनांदगांव से लड़ाया जाएगा। इसी बीच में फिर से mahadev app का जिन्न बाहर आया। आज दिल्ली से एक खबर छपी जिसमें mahadev app सट्टा में ईओडब्ल्यू ने FIR दर्ज की है जिसमें मेरा भी नाम है। बहुत ही सामान्य सी बात है, यदि थाने में या फिर ईओडब्ल्यू में FIR दर्ज हो तो उसी दिन उसको अपने वेबसाइट में उसे डाल दिया जाता है। FIR की कॉपी आप देखेंगे, ये 4 मार्च के FIR की कॉपी है, इसमें 4 मार्च लिखा गया है और आज रविवार के दिन 17 तारीख को दिल्ली से इसे प्रकाशित किया जाता है। रायपुर से नहीं, FIR तो रायपुर में दर्ज हुआ, तो फिर 13-14 दिन तक क्या करते रहे? जैसे कि आप सब जानते हैं कि लिकर में और दूसरे कोल में सब FIR दर्ज हुआ और तत्काल उसको वेबसाइट में डाल दिया गया, इसे क्यों नहीं डाला गया? दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो mahadev app है, इसके बारे में कम से कम रायपुर के और छत्तीसगढ़ के पत्रकार भली भांति परिचित है, क्योंकि अनेक बार इसके बारे में आप सबसे मैंने चर्चा कर ली है। 2022 में इसके खिलाफ हम लोगों ने FIR दर्ज किया। पहला FIR दुर्ग में, फिर रायपुर में, बिलासपुर में, अन्य जगहों में करीब 72 FIR दर्ज किए गए और इसमें लगभग 450 गिरफ्तारियां हुई।
उड़ीसा में, बंगाल में, अन्य अन्य प्रदेशों से भी गिरफ्तारियां हुई। इसमें बहुत सारे गैजेट्स, मोबाइल, लैपटॉप गिरफ्तारियां हुई, राशि भी पकड़े गए। और ये भी 2022 में, क्योंकि जो जुआ प्रतिषेध अधिनियम है वो बहुत लचीला था, उसे कड़ा बनाने के लिए हमने विधानसभा में इसे बिल भी लाया, पारित भी कराया और लागू भी की। पूरे देश में mahadev app जो सट्टा है उसके खिलाफ यदि कार्रवाई की गई तो केवल छत्तीसगढ़ में और थोड़े बहुत ने व्यापक पैमाने पर किया गया। और इसमें 1000 से अधिक खाते सीज किए गए, 200 से अधिक एटीएम कार्ड जब्त किए गए। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ उनके कोई हेड ऑफिस नहीं है, ये संचालित कहीं और से होता है। इस बीच में रवि उप्पल और सौरभ चंद्राकर के खिलाफ लुकआउट सर्कुलर भी हमने जारी किया। ये विदेश में थे, इसको पकड़ के लाने की जिम्मेदारी भारत सरकार की थी, उन्होंने पकड़ा नहीं, बल्कि चुनाव आते आते इसमें कहानी में ट्विस्ट लाने के लिए शुभम सोनी का एंट्री होता है। अभी तक उसके पहले तक के तो यही था कि रवि उप्पल और सौरभ चंद्राकर दो ही उसके डायरेक्टर हैं, लेकिन अचानक शुभम सोनी आते हैं और उन्होंने एक वीडियो जारी करता है जो भाजपा के कार्यालय से जारी होता है, ईडी कार्यालय से नहीं। और इसी बीच में आपने देखा होगा असीम दास नाम के व्यक्ति दुबई जाता है, वापस रायपुर आने के बाद किसी होटल में उसे पकड़ा जाता है राशि करोड़ों रुपये के साथ, और जो गाड़ी उपयोग करता है वो भारतीय जनता पार्टी के नेता अमर अग्रवाल जी के भाई के नाम से वो दर्ज है गाड़ी। और साथ ही उस असीम दास के फोटो अभी वर्तमान में जो विधानसभा अध्यक्ष हैं उनके साथ और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष पांडे जी के साथ भी उसके फोटो दिखाई पड़ते हैं। उसके घर से भी राशि पकड़ी जाती है। और स्थिति ये, अब मज़ेदार कहानी ये है कि अभी हाई कोर्ट में जो कौंसलेट जनरल जो दुबई के हैं, उन्होंने हाई कोर्ट में ये अपना बयान दर्ज कराया है, जिसमें वो साफ इनकार करते हैं कि शुभम सोनी जो काउंसलेट जनरल के सामने उपस्थित होकर बयान दिए हैं, उसे वो साफ इनकार करते हैं, अपनी जिम्मेदारी वो नहीं लेते। उन्होंने लिखा है, Consulate General of India Dubai does not accept any responsibility for the contents of this documents. Shubham Soni का जो बयान है उसको उन्होंने, इसके कोई जिम्मेदारी वो नहीं लेते, ये स्पष्ट उन्होंने हाई कोर्ट में ये लिखित जवाब उन्होंने प्रस्तुत किया। अब दूसरी बात यह है, जब आपने FIR दर्ज किया, FIR की कॉपी हमारे पास है, उस FIR की कॉपी में आप देखेंगे कि छठवें नंबर पे मेरा नाम लिखा हुआ है और इसमें जो धाराएं लगी है।